हमारे चैनल को लाइक करो सब्सक्राइब करो और शेयर करो धन्यवाद दोस्तों दोस्तों यह आई अबी के मक्षी ड्राइब पांसो पचास है इसमें प्रोब्लम यहा है कि यह जब भी यह जो रिशेट सेप्टी रिशेट है ना इसकी कवर तूट गई यही कवर है यह यह जो लिमिट सुछ है दोनों इसमें तूट चुकी है तो यह काम नहीं कर रहा है सहीता बार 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 बंद चालू रहा है तो इसको हमें हटाना है तो इसको हटाने के लिए हम पहले से इसका रिशेट कवर खरीद रखे हैं तो इसको हम नया लगाएंगे और चेंज करें तो यह जो आयवबी की है उक्षी डायर है चलो इसके हम पेच खोलते हैं खोलने गबाद फिर इसकी जो ऊपर की कवर है इसको मटाते हैं अब ये इसको आसानी से निकालना क्योंकि इसके जो वायर होते हैं जिसमें खाचे होते हैं खाचे के अंदर से होके होते हैं क्योंकि आकसर ज्यादा खीचों के टूड़ भी सकता है तो इसलिए हम इसको आराम से निकालेंगे तो आराम से निकालना है ज्यादा इसमें धक्का नहीं देना है या किसी चीज से इसमें ज्यादा प्रेश नहीं करना है तो इसको आसानी से निकालेंगे निकालने में फिर आपको दिखाऊंगे इसमें दिक्कत क्या है अब देखो निकलने में तकलिफ हो रहा है कि जो इसको वाइर होते नो लगाने बाद थोड़ा सा डिस्टर्ब करता है चलो यह खुल गया खुल के बाहर हो गया अब मैं आपको दिखाता हूँ इसमें जो रिशेट बटन है न यह देखो यह बिलकुर खराब हो चुका इसलिए इसको टेप से हम भोक रखे हैं तो बार बार रिशेट करने प्राबलम होती है तो इसका जो लिमिट सुच है यह भी बार बार दिक्कत द देंगे इसको पहले आपको यह सुच को बाहर निकाल लेना है बाहर निकालने के बाद फिर जो बार यह बाद देख दिखाते है तो यह पूरा यह देखो जला हुआ है और और जब यह थर्मो स्टेट इसमें बैठता नहीं यह निकल निकल ज़ादा बार बार जब बार रिशेट का काम परता था तो रिशेट नहीं होती पिर इसे बार-बार पोलना परता था तो हम इस कबर को हटा देंगे इस कबर को हटाना है और हटाना इसलिए है कि हम जब भी रिशेट का काम करेंगे तो यह सही तरह चलेगी नहीं तो इसके जो इसकुरू लगी है इसकुरू को खोल देंगे हम क्योंकि हमारे पास कई इसे मशीनें जो खराब होती है तो दो मशीनें साथ ही दिखा रहा हूं चले यह निकल गया अभी रेड़ वाली जो यह बट पुश बटन इसको भी हम बाहर निकाल लेंगे इस प्रकार से देखो यह कितरा जला हुआ है निकल भी नहीं रहा है तोड़ के ही बाहर निकालना पड़ेगा वैसे तो आसानी से नहीं निकलता है तोड़ के ही निकालना पड़ेगा हमें तो चलो हम इसको तोड़ के बाहर निकालते हैं यह देखो निकल गया है यह है और जो हम खरीते के लाएं है वो भी आपको दिखाता हूं यह देखो नएा आया हुआ है, लिखावठ सेम ही हर चीज़ लिखा हुआ है, तो सेम लिखात है, दोनों को सेम ही सब उस्सी तरह से है, फ़ड़ा सरे डिफेरेंस है कि ये वाइट में है यो सिलवर में है, उससे मतलब नहीं है, कारी करनी चाहिए, बस ये मुक्सी ड्राई और यह देखो बिल्कूल वही उसी तरह ही लिखावठीस में चलो अब हम इसका कनेक्शन करते हैं और चालू करते हैं तो कनेक्शन जैसे ही खोला था वैसे आपको करना पड़ेगा इस प्रकार से यह जो हमारी लिमिट स्विच है यह इस प्रकार से इसको आपको बैठा देना है इसमें अब फिर जो इसक्रू है इसको आपको कस देना पड़ेगा तो हो सकता हो इसका जो होल है वो थोड़ा सा पतला हो तो आप उसको थोड़ा सा मोटा कर लेंगे ज्यादा मोटा नहीं ये पेज फिरी हो जाएगा तो हम इसको पहले से ही थोड़ा सा मोटा कर दी है ताकि ये हमारा जो पेज है पेज आसानी से इसमें घुज जाए तो ये आसानी से पेज इसमें घुज गया है देखो सायद निकल भी जा रहा है तो इसको थोड़ा से में All बड़ा करना पड़ा करें। अभी कम है। ये देखो démocrate रही इसको हम लगते हम बड़ा कराना है। और बड़ा कर दिये हैं इसको हम लगाते हैं तो अब इसको ठीक उसी दिसा में बैठा देना जिस दिसा में था ये अब इसको हम टाइट कर देंगे टाइट करना है इसे हमें पेज को आराम से बैठाना है मैं जल्दबाजी नहीं करनी है जल्दबाजी से तूड भी सकता है तो यह नहीं करना है मैं तो चलो हम इसको टाइट कर देते हैं और यह अच्छी तरह से इसको कसना है कि यह भी ध्यान देना कि नीचे जो इसके पत्ति है जो ओन आफ करती है वो ठीक तरह से होनी चाहिए अब यह हम इस प्रिंग है यह इस प्रिंग हमारा मोटर का है कारबन है इसमें इस फिरिंग गई थी तो हम इसी का जुवाल बना के इसमें लगा देंगे ताकि जो प्रेश प्रेस्टेड बटन दबाऊ जो प्रेस्ट होना चाहिए तो इसको के लेंगे अभी अब इसको की छूजिट कट सौत है कि ट्रेंट तो या फॉया घृतिखत होती है ज्ञादा विवलोड रहे कहीं होता तो यह उस तो इसको हम बैठाते हैं लेकिन इसमें देखना पड़ेगा बैठाने के रेड वाली बटन उसमें खांचा कटा हो तो उस खांचे को इसके अंदर के खांचे को मिला नहीं यह बहुत टाइट होगा अभी हमने तो लगा दिया है लेकिन यह बहुत टाइट है इसको हम बाहर निकाल देंगे और फिर से हमें लगाना पड़ेगा इस चीज को आपको ध्यान देना पड़ेगा जब यह रेड वाली बटन इसमें डालोगे ना तो इसको खांचे दो खांचे खांचे के सेंटर में मिला के डालना है आपको आप इसको देखो तो कि यहां लगा जेए थेखो आसानी सी प्रश हो रहा है तो आशे ही आपको करना यह आशानी से प्रेश होना चाहिए यह चीज़का आपको ध्यान देना पड़ेगा और यह ठीक तरह से लग चुका है कि देखिए कितने वड़ीय प्रेश हो रहा है कि लोज नहीं होना चाहिए लूजmen अब कोई um जाप होता लोज़्िय से कारण ही खराब होता यह चीicking को आप고 ध्यान देना पड़ेगा किसी तरह से लोज नहीं होना चाहिए देखिए भी जो हमने लगाया था लोज नहीं होना चाहिए ऐसीज को आपको थ्यान देना पड़ेगा तो लोजिंग नहीं है तेकिन इसका जो बार-बार निकलता था ना इस्पिरिंग थोड़ा सा हाड थी तो हम उसी स्पिरिंग को फिर से चेंज कर दिये हैं ज्यादा हाड अभगा थी तो इसको और छोटा कर दिये हैं तो अब हम फिर इसको बैठाते हैं यह देखो बैठ गई अब देखो प्रेस रही है यही प्रेस करना है असानी से यह सही त Scan प्रेस हो रही है चलो अब इसको हम लगा देते हैं पहले नीचे वाला वायर अंदर डालेंगे फिर इसको थोड़ा सा मोड़ना है इतना नहीं मोड़ना है कि तूड़ जाए आराम से इसको मोड़के फिर उसी अस्थान पर इसको बैठा देना है और अब इसको उपर की तरफ खिशकाते हैं खिशक गया यह ध्यान देना कि इसके नीचे तार नहीं दबना चाहिए और हम फिर इस कुरू से टाइट करते हैं तो दोस्तों हम आपके लिए ऐसी इसी वीडियो बनाते रहते हैं एनी टाइम वीडियो बनाते हैं नहीं जानकारी देते हैं तो आप लोग जादा से जादा हमारी वीडियो को सेयर करा करें तो ताकि हमारा भी कॉमेंट जरूर करेगर वीडियो अच्छी लगते ताकि हमारा भी मनुबल बढ़े कि हां लोग देखते हैं कॉमेंट करते हैं सही अब चलिए यह कंप्लीट हो चुका है पावर सही तरह से कारे कर रहा है फिर खोलते हैं बिलकुल एकदम accurate काम कर रहा है तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद हम आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ